testnet क्या है तो सबसे पहले चीज़ हमारे दिमाग में आती है कि टेस्ट नेट प्रोजेक्ट आखिर होते क्या है तो जैसे कि मैं आपको बता दूं कि कोई भी airdrop होता है या कोई भी प्रोजेक्ट होता है कोई भी application launched होता है तो सबसे पहले उसके टेस्टिंग की जरुरत पड़ती है, टेस्टिंग की जरुरत क्यों पड़ती है, कि उसमें जो बग हो, जो इशूस हो, उसको find किया जा सके, तो जो भी project होते हैं, वो सभी के सभी project कुछ user को testnet perform करने के लिए देते हैं, वहाँ पे आप सभी लोग testnet perform करोगे, और वहाँ पे क कुछ time के बाद उनको जब confirm हो जाता है, कि हमारा जो project है, वो बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत smoothly चल रहा है, तो उसके बाद launch होता है mainnet, तो अभी आपको समझ में आ गया होगा testnet और mainnet क्या होता है, तो हम testnet perform करके भी अच्छा खासा पैसा generate कर सकते हैं, detail video के लिए चै subscribe कर ले,